JAGEERA और बसूली भाई के किरदार से बॉलीवुड सहित तमाम लोगों के दिलों में अपनी छाप बनाने वाले मशहूर कलाकार मुकेश तिवारी राजधानी भोपाल में आयोजित चित्र भारती फिल्मोत्सव में शामिल हुए। ऐसे में AAYUDH की टीम ने मुकेश तिवारी से बुंदेली में खास चर्चा की, जिसमें उन्होंने महत्वपूर्ण विषयों पर अपनी राय रखी और बताया कि किस तरीके से बुंदेली भाषा भी बॉलीवुड में अपनी एक पहचान बना रही है।
आपका MADHYAPRADESH में बहुत बहुत स्वागत है और ख़ासतौर पर आपका बुंदेलखंड से रिश्ता रहा है, तो बुंदेलखंड टाउन में ही मैं पूछना कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है सर अपने घर आके?
पहली बात तो जसुदार की रिश्ता रहा है, रिश्ता है और रहेगा, जीवन पर्यंत रहेगा और अंतिम सांस तक रहेगा। और हम जो भी हैं, जो कछु भी बना हुआ है तो बुंदेलखंड ने बना हुआ है, प्रदेश के लोगों ने बना हुआ है। और वहाँ हम हमेशा बोलते हैं कि जौन के पास बोली न होए तो वो के पास फिर खोली भी नहीं होती। तो प्राथमिकता है कि उसकी बोली ही आपकी पहचान होती है, वो बोली ही आपको विचार देती है। तो हम तो बड़े गदगद होते हैं जब भी अपने प्रदेश आते हैं, अपनी आबो हवा में, अपने लोगों के बीच, और एक स्वच्छंद वातावरण में सोचने का मौका मिलता है। और इतना स्नेह और किसको मिलता है।
हाँ सर, देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं ओटीटी प्लेटफॉर्म का बहुत महत्वपूर्ण और योगदान है आज फिल्मों को लेकर, लेकिन इन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कहीं ना कहीं राष्ट्रीय विचार को आघात पहुंचाने वाली फिल्में प्रदर्शित की जाती हैं। कुछ ऐसे डायलॉग, कुछ ऐसे सीन दिखाए जाते हैं जिनका बच्चों से लेकर परिवार पर भी बेहद खराब असर पड़ता है। इसको लेकर आप?
देखो, मैं हमेशा कहता हूँ कि मैं खुद ही सेंसर के खिलाफ हूँ, अभी से नहीं, बीसों साल से। लेकिन मैं हमेशा एक बात को मानता हूँ कि आपको स्वयं इतना जिम्मेदार होना चाहिए कि सेंसर की आवश्यकता ही ना पड़े। वही मैं दायित्व की बात करता हूँ कि सिर्फ अश्लीलता या हिंसा या अतिरेक में किसी चीज़ को परोसने से दर्शक नहीं आता है। आपके कथ्य में इतनी जान होनी चाहिए, कथानक में इतनी ईमानदारी होनी चाहिए। तो देखिए, अब स्वयं अति जिम्मेदारी यदि वो निभाते तो आज सेंसर को नहीं बैठना पड़ता, आज सरकार को इस तरीके से कदम नहीं उठाना पड़ते। इतनी स्वच्छंदता आपको मिली हुई थी, तो थोड़ी जिम्मेदारी का एहसास भी होना चाहिए। We have to be self responsible, हमें होना ही चाहिए। और सिर्फ हम मनोरंजन के नाम पे कुछ भी नहीं परोस सकते। जब आप नहीं देख सकते तो दूसरों से अपेक्षा क्यों करते हैं कि वो भी वही देखें।
साहित्य को समाज का दर्पण माना जाता है और पूर्व की जो फिल्में रहती थी उनमें साहित्य का महत्वपूर्ण योगदान था, लेकिन अभी जो देखने में आ रहा है कहीं ना कहीं फिल्मों से साहित्य को दूर किया जा रहा है किसी एक नैरेटिव के तहत, या फिर ऐसा साहित्य डाला जा रहा है जो कहीं ना कहीं किसी एक खास विचार को प्रभावित करता है, तो उस पर
मुझे हमेशा लगता है कि हमें अपनी नई पीढ़ी को प्रेरित करना चाहिए कि जो उनकी पढ़ने की आदत छूट गई है, जो अब वो मोबाइल पे सब पढ़ने लगे हैं, सब देखने लगे हैं, तो वो थोड़ा सा एक अंतर आना समझ में आना चाहिए कि जिसको वो ज्ञान समझ रहे हैं वो सिर्फ जानकारी है।
और ज्ञान कलेक्टिव तौर पे समय के साथ साथ धीरे धीरे आता है, अलग अलग जगहों से आता है। अब पलासी का युद्ध यदि आप गूगल में ढूंढेंगे तो एक ही पलासी का युद्ध मिलेगा। यदि लाइब्रेरी में पलासी का युद्ध ढूंढोगे तो दस किस्म की किताबों में पलासी युद्ध की अलग अलग व्याख्या है। तो आप फिर सिलेक्टिव होते हो, आप चीज़ों को चुनते हो कि अच्छा ये ऐसे हुआ होगा। तो अभी क्या है, गुटखा ज्ञान है तो उसमें हम भी जिम्मेदार हैं कि हमने नई पीढ़ी को प्रेरित ही नहीं किया कि वे साहित्य को पढ़ें, न्यूज़पेपर्स को पढ़ें।
आपके गृह राज्य में सर भारतीय चित्र साधना के द्वारा फिल्मोत्सव आयोजित किया जा रहा है और जो नवोदित फिल्म मेकर्स हैं यहाँ पर एकत्रित हुए हैं सर, तो ऐसे जो कार्यक्रम हैं, ऐसे आयोजन हैं, इनकी समाज को और बॉलीवुड में कितनी भूमिका है?
बॉलीवुड में नहीं, समाज में बहुत बड़ी भूमिका है कि हमारे समाज से एक नया फिल्मकार निकलता है। हमारे समाज से जिसकी जो सपने में नहीं सोच सकता था कि उसका सिनेमा एक मंच तक पहुंच पाएगा, देखा जाएगा, उसको पुरस्कृत किया जाएगा, उसको सराहा जाएगा। तो एक हम निश्चित तौर पे उस बीज को, उस नई कोपल जो फूटने वाली है, उस कोपल को सहेज रहे हैं। और इस तरीके के बिल्कुल राष्ट्रीय स्तर पे अलग अलग जगह पे होने चाहिए और विशाल स्तर पे होने चाहिए। और चित्र भारती का बड़ा बहुत ही योगदान है, क्योंकि उनके अंदर की जो अभी पार्टिसिपेंट्स आए हैं, आप प्रफुल्लता समझ नहीं सकते कि अब उनके विचार को कितना महत्व दिया जा रहा है, उनको उसको सहेजा जा रहा है। तो निश्चित तौर पर मैं तो निष्णात तौर पर इस बात के बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पक्षधर हूँ कि संभाग संभाग स्तर पर भी छोटे छोटे फेस्टिवल्स ऐसे होने चाहिए।
जैसा आपने कहा युवाओं को इसमें भाग लेना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं धीमा जहर युवाओं के मन में बॉलीवुड के माध्यम से अभी तक कहा जाए परोसा गया है, युवाओं को धर्म से दूर किया गया है, युवाओं को अपनी संस्कृति से दूर किया गया है, तो उसमें किस प, किस प्रकार से इन लोगों ने अपने नैरेटिव को परोसा है, आप कैसे देखते हैं सर जब आप कोई स्क्रिप्ट देखते हैं?
नहीं, मुझे इसमें कोई साजिश नहीं नज़र आती कि जानबूझ के संस्कृति से दूर किया है या धर्म से दूर किया गया है। निश्चित तौर पे संस्कृति सिनेमा से ना आती है ना जाती है, वो सिर्फ एक मनोरंजन का हिस्सा ही रहा है। संस्कृति हम वही कह रहे हैं ना, संस्कृति यदि आपको खोजना है तो शबरी के बेर में खोजनी होगी, हमें नर्मदा मैया में खोजना पड़ेगी। नर्मदा मैया का भाव हमें संस्कृति देके जाता है। सिनेमा की इतनी ताकत नहीं है कि हमारी संस्कृति या धर्म को रोक सके।
सर अपने तय के मोड़ा मोड़ी भी खूब आप बॉलीवुड में जावे उत्साह दिखा रहे हैं और प्रयास भी कर रहे हैं, तो ऐसे बच्चों को जो हमारे इतने ताल्लुक़ रखते हैं उन्हें क्या संदेश है?
जाओ चाहिए, कहाँ ना जाओ चाहिए। देखो, जब हमने कही थी कि हम एक्टर बने तो लोगों को लगा तो ये ग्यारहवीं फेल हो गए। तो पहले यह समझी जाती कि एक्टर भी बनते हैं जो पढ़ाई लिखाई में फिसड्डी हैं। अब बे लोग एक्टर बनते हैं जो पढ़ लिख के इंजीनियर भी कर चुके हैं, एम बी ए भी कर रहे हैं और डॉक्टर भी बन चुके हैं। अब उनके मन में आते हैं, बिल्कुल जाओ चाहिए, वो पूरी तैयारी के साथ जाओ चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमसे जुड़ने के लिए।